वेलकम फ्रेंड्स, मैं Sumit sangwan स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, Roughness की पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि Roughness के पैरामीटर कौन-कौन से होते हैं, एडवांटेज ऑफ Roughness क्या होता है और फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑफ Roughness, यानी कि ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो Roughness को डिस्टर्ब कर सकते हैं, ठीक। और symbols of Ra and Rz, drawing में Ra और Rz को किस प्रकार से इंडिकेट किया जाता है, ठीक है। दोस्तों, इन सब के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम डिस्कस करने वाले हैं Sampling length क्या होती है, cut off length क्या होती है, इक्विवेलेंट लेंथ क्या होती है और टोटल लेंथ क्या होती है, ठीक है। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप ना करें, ठीक है, नहीं तो वीडियो समझ में नहीं आएगा फिर। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, जब भी आप प्रोब को ट्रेस कराते हो Roughness पे, आप मेजरमेंट करते हो Roughness का, तो आपको कुछ अप्स एंड डाउन्स वेव नज़र आती हैं, ठीक है। तो जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है और जो एंड पॉइंट होता है उनके बीच के डिस्टेंस को बोलते हैं टोटल लेंथ या इक्विवेलेंट लेंथ, ठीक है। ये जो टोटल लेंथ है ये कैलकुलेट होती है लैम्डा सी यानी कि cut off length multiply by number of sampling length, और नंबर ऑफ Sampling length को हम एन से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। ये जो लैम्डा सी है यानी कि cut off length है, ये Ra और Rz के लिए अलग-अलग होती हैं, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। ये जो टेबल है ये Rz के लिए है दोस्तों, Ra के लिए जो है वो अलग टेबल होती है, ठीक है। आप जब Roughness को मेजरमेंट करते हो Roughness टेस्टर में, तो वहाँ पे Ra और Rz के लिए दोनों के लिए अलग से टेबल दी हुई होती है, ठीक है। इसमें दिया हुआ है cut off length यानी कि लैम्डा सी की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है, Roughness parameter Rz यानी कि ये जो टेबल है Rz के लिए है, और यहाँ पर जो सिंबल दिया हुआ है लेस देन इक्वल टू का सिंबल है, और यहाँ पर जो है वो Roughness की रिक्वायरमेंट दी हुई है एज पर ड्राइंग, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि ड्राइंग में ही आपको यही दिया हुआ मिले, ड्राइंग में आपको अलग दिया हुआ मिलता है, ठीक है। ये अगर दोस्तों ड्राइंग में 0.1 Roughness दी हुई है Rz, तो उसके लिए आप cut off length सेलेक्ट करते हो 0.08, ठीक है। अगर 0.05 की वैल्यू या उससे कम दी हुई है, ये देखो ये सिंबल दिया हुआ है लेस देन इक्वल टू, अगर, अगर ड्राइंग में 0.5 या उससे कम Rz दी हुई है तो उसके लिए cut off length सेलेक्ट करते हो 0.25। अगर ड्राइंग में कहीं पर भी Roughness 10 या 10 से कम दी हुई है तो वहाँ पर Rz की वैल्यू सेलेक्ट करते हो 0.8, ठीक है। अगर ड्राइंग में कहीं 50 या 50 से कम की वैल्यू दी हुई है Rz, तो वहाँ पर हम cut off length सेलेक्ट करते हैं 2.5, ठीक है। और 200 से कम जो Roughness दी हुई है, 50 और 200 से 50 से ज़्यादा और 200 से कम, ठीक है, वहाँ पर हम Roughness की वैल्यू सेलेक्ट करते हैं, सॉरी cut off length की वैल्यू सेलेक्ट करते हैं 8.0, और 200 से ज़्यादा दी हुई है वहाँ पर, वहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं Rz लैम्डा की वैल्यू 25, और यहाँ पर एन की वैल्यू दी हुई है 1 से लेकर के 25 तक। जनरली 25 तक ही होती हैं, ज़्यादा भी हो सकती हैं, ठीक है। चलिए फॉर्मूला को थोड़ा डिस्कस समझ लेते हैं। इक्विवेलेंट लेंथ क्या होती है, थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि lambda C multiply by N, ठीक है। लैम्डा सी डिपेंड करता है आपका कि ड्राइंग में कितनी Roughness की वैल्यू दी हुई है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग हम टेबल से सिलेक्ट करते हैं, और जो ये टेबल होती है ये Rz और Ra के लिए अलग अलग होती है, ठीक है। और एन क्या होता है, नंबर ऑफ Sampling length. या तो दोस्तों आपको ड्राइंग में दिया हुआ मिलेगा कि नंबर ऑफ Sampling length एक चाहिए या दो चाहिए, ठीक है, या फिर आप अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो एन की वैल्यू, ठीक है। अगर ड्राइंग में दिया हुआ है कि with in single sampling length पे आपको चेक करनी है Roughness, ठीक है, तो आप सिंगल Sampling length के लिए आप जो एन की वैल्यू सेलेक्ट करोगे वो करोगे एक, ठीक है। अगर ड्राइंग में कहीं भी आपको मेंशन नहीं है Sampling length, तो आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल दोस्तों ये कोई ड्राइंग कंपोनेंट है, ठीक है, किसी कंपोनेंट की ड्राइंग है, और यहाँ पर जो है इस फेस पे Roughness की वैल्यू दी हुई है Rz चार, यानी कि यहाँ पे हमें Roughness मेजरमेंट करनी है और Rz मेजरमेंट करनी है चार, ठीक है। और जो यहाँ की जो डिस्टेंस है वो ये है पाँच एम एम, ठीक है। अब आप जो ट्रेस करा सकते हो वो दो या तीन एम एम ही ट्रेस करा सकते हो, इससे ज़्यादा ट्रेस नहीं करा सकते क्योंकि आपके पास स्पेस ही नहीं है। अगर आपके पास स्पेस ज़्यादा है ट्रेस कराने के लिए तो आप जो है वो Sampling length ज़्यादा ले सकते हो। अगर यहाँ पर स्पेस कम है आपके पास ट्रेस कराने के लिए तो आप Sampling length जो है वो दो या तीन भी ले सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल दोस्तों यहाँ पर Rz चार मांगी हुई है, ठीक है, तो चार के लिए मुझे लैम्डा सी की वैल्यू क्या मिलेगी, मैं यहाँ सेट करूँगा, ठीक है। देखो यहाँ पर दिया हुआ है रिक्वायरमेंट Roughness वैल्यू, ठीक है, चार हमें रिक्वायरमेंट है, तो हम क्या सिलेक्ट करेंगे 0.8, यानी कि 10 और 10 से लेस देन होगी Roughness की रिक्वायरमेंट, तो हम cut off length सेलेक्ट करेंगे 0.8, ठीक है। और एन की वैल्यू जो है वो हम अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। लेट्स से फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर मान लीजिए मैंने एन की वैल्यू चार सेलेक्ट कर ली यहाँ से, ठीक है, तो 0.8 मल्टीप्लाई बाई फोर कितना आ गया 3.2। जो ये 3.2 आया है ये आई है हमारी टोटल लेंथ, यानी कि इक्विवेलेंट लेंथ, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट तक, ठीक है। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो जो ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये जो एंड पॉइंट है यहाँ की वो लेंथ हो गई हमारी 3.2, और ये 0.8 जो है ये हो गई एक सैंपल की लेंथ, ठीक है। दोस्तों यहाँ से यहाँ तक हमारा हो गया एक सैंपल, यहाँ से यहाँ तक हो गया हमारा दूसरा सैंपल, और यहाँ से यहाँ हो गया हमारा तीसरा सैंपल, और यहाँ से यहाँ हो गया हमारा चौथा सैंपल। अब ये अब ये चार Sampling length क्यों आई है, क्योंकि हमने एन की वैल्यू को चार सेलेक्ट किया था, इसलिए हमारे पास चार Sampling length आई है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर पाँच सेलेक्ट करते तो यहाँ पर नंबर ऑफ Sampling length पाँच हो जाती, अगर छः करते तो नंबर ऑफ Sampling length छः हो जाती, ठीक है। और 0.8 क्या है, ये एक सैंपल की लेंथ है, ठीक है। और Sampling length कितनी है हमारे पास, चार, तो यानी कि टोटल लेंथ हो गई हमारी three point two. Three point two कैसे आई, zero point eight multiply by four, और एक Sampling length कितनी हो गई हमारे पास 0.8 की, तो zero point eight, zero point eight, zero point eight, zero point eight, zero point eight को चार बार मल्टीप्लाई करोगे तो 3.2। ये जो लैम्डा सी की वैल्यू है यानी कि cut off length है, ये हमारी इक्वल होती है सारी Sampling length की, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। समझ में आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी कुछ सीखने का मौका मिले। दोस्तों थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।